अर्विंद केजरिवाल ने 18 माई को स्वाती मालिवाल से मारपीट के आरोपी अपने पीए विभवक कुमार के गिरफतारी के बाद वीडियो जारी कर भाजपा हेड़कौार्टर पर प्रदर्शन की घुसना की उन्होंने कहा कि भाजपाने हमें खत्म करने के लिए तीन प्लैन बनाए हैं पहला चुनाओ बाद पार्टी के अकाउंट फ्रीज किये जाएंगे दूसरा पार्टी के बड़े नेताओं को गिरफतार किया जाएगा और तीसरा पार्टी दफतर खाली कराए जाएगा तो और क कि यह सोच रहा कि हम सब लोगों को जेल में क्यों डालना चाहते हैं हमारा कसूर क्या है हमारा कसूर यह कि हमने दिल्ली के अंदर गरीब बच्चों के लिए अच्छी शिक्षा का इंतजाम किया, सरकारी स्कूल शांदार बनाए, ये नहीं बना सकते, इसलिए ये सरकारी स्कूल दिल्ली के रोकना चाते हैं, हमारा कसूर ही है कि हमने दिल्ली के अंदर महला क्लिनिक बनाए, सरकारी अस्पताल बनाए, लोगों के ल पहले दिल्ली में 10-10 घंटे बिजली के पावर कट लगते थे हमने 24 घंटे बिजली कर दी यह उस बिजली को रोकना चाहते हैं हमारा कसूर यह है कि हमने दिल्ली वालों की बिजली फ्री कर दी यह फ्री बिजली बंद करना चाहते हैं लोगों के बस की बात नहीं है फ्री बि कल मैं बारा बजे अपने सभी बड़े नेताओं के साथ MLA's MPs सब के साथ बारा बजे बीजेपी हेड़कॉर्टर आ रहा हूं जिस जिसको आप जेल में डालना चाहते हैं आप जेल में डाल लो एक साथ जेल में डाल लो आपको लगता है कि आप आम आदमी पार्टी के नेताओं को जेल में डाल के आम आदमी पार्टी को क्रश कर लोगे ऐसे आम आदमी पार्टी क्रश नहीं होने वाली आप एक पर जाड डाल के देख लो आम आदमी पार्टी एक विचार है जो पूरे देश के अंदर लोगों के दिल में चला गया है जितने आप आम आदमी पार्टी के नेताओं को डालोगी जेल में उससे सौ गुना नेताओं इस ये देश पैदा करेगा कल बारा बजे मैं अपने सभी नेताओं के साथ बीजेपी है तो देखा आपने अरविंद केजिवाल किस तरीके से पीए मोधी पर हमला बोल रहे हैं वो कह रहे हैं कि आप देख सकते हैं कि वे किस तरह से आपके पीछे पड़े हैं मैं प्रधान मंत्री से कहना चाहूंगा आप यह जेल का खेल खेल रहे हैं कल मैं अपने सभी शीर से नेताओं विधाय को सांसदों के साथ भाजपा मुख्याले आ रहा हूँ दोपर बारे बज़ा आप जिसे चाहे जेल में डाल सकते हैं कि अपने सकते हैं